नील भट के मेगा बर्से शो ओफेर होने से पहले मेकर्स ने बदली पड़ी प्लैनिंग आईशा सिंग की एंट्री पर हुआ बड़ा खुलासा आईशा के आने से शो नहीं होगा ओफेर तो इस वीडियो हो किजिए मैकसिमम लाइक और चनल पे ढए हो तो सब्सक्राइब कीजिए देख तमाशा टीवी का दोस्तो मेगा बर्से शो जुकी इसी महीने ओफेर होने जा रहा है अब मेकर्स ने बदल दी है अपनी प्लैनिंग मेकर्स देने जा रहे हैं बड़ा तौफा एक ले लिया है बड़ा स्टैप जिसके चलते नहीं होगा मेगा बर्से शो ओफेर दरसल मेगा बर्से शो को ओफेर किया जा रहा है और उसकी सबसे बड़ी वज़ा है गिरती टियार पी खराब ओडियन्स रिटेंशन लेकिन अब इस इबीच मेकर्स ने एक बड़ा दाओ खेल दिया है मेकर्स ने अप्रोच किया है आईशा सिंग को और बहुत ही जल्दी आईशा की हो सकती है शो में एंट्री आईशा सिंग रिप्लेस करेंगी नेहा राने को जो कि नील भट के साथ जिस केमेश्ट्री को सबसे ज़ादा एकसाइटेड और सबसे ज़ादा ओपोर्चिनिटी के लिए फैंस वेट कर रहे थे जिस ओपोर्चिनिटी का वो फाइनली मेकर्स ने बड़ी प्लैनिंग कर ली है कि अब आईशा सिंग की शो में एंट्री होगी जिसके चलते ही ये इकलोता ओप्शन है लिगाबर से शो की मेकर्स के पास कि वो इस शो को ओफेर होने से बचा सकते हैं फिलाल के लिए आप बताना कमेंट बॉक्स में क्या आप भी एकसाइटेड हो क्या आपको भी लगता है कि आईशा सिंग की एंट्री होने से इस शो को ओफेर होने से बचाया जा सकता है या फिर आप मानते हैं जी नहीं आप इस शो में कुछ भी बचा नहीं है शो को ओफेर कर देना चाहिए मैं जानना चाहूंगा आप सभी का ओपिनियन कमेंट बॉक्स में और इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए